आप सारे वैलकम करती।न। दोस्तों आज संड़े का दिन है और संड़े के दिन में मैं शुबह सुबह मैं नरस्री जरूर जाती हूं। और वहाह से मेंने कुछ प्लांट । पंध्या प्रचेज-इंक दिखा रहे हूं। प्रेंट्स सबसे पहले जो मैंने यह प्लांट परचेस किया है वह ऑस्टर का प्लांट है दोस्तों देखिये छोटे से पॉली बैग में लगा हुआ है और प्लांट की ग्रोथ तो अच्छी है और यह जो ऑस्टर के प्लांट है तो फ्रेंड्स है यह hybrid वराइटी के ऑस्टर क अब देखें पता नहीं है तो मैं यह और स्थर के प्लांट ले आई हूं नर्सरी वाले भाहिया ने यह प्लांट मुझे बारा रुपे इच दिया है आप मुझे बताइएगा friend apaish मैं सस्ता लाई यूंकि महंगा लाई इसके बाद 2nd Mustlose के प्लांट लाईयू दोस्तों सेकेंड यह मैं डाय 양तर सके कुछ लगें कुछ कलर नहीं थे तो वही इंग ले आईयू ड्यान और यह नर्सृरी वाले भैयाने मखे दस रुपे एच दिए नेक्स्ट मेरी पर्चेजिंग है फ्रेंड यह डॉक फ्लावर के प्लांट छोटे से पॉली बैग में लगा हुआ है कलर का कोई अंदाज आ नहीं है कि किस कलर में यह खिलेंगे छोटे छोटे से प्लांट थे तो मैंने ले आई हूँ डॉक फ्लावर बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं और यह सब लेट विंटर में खिलने वाले पौदे हैं इसलिए यह सब अभी खिलेंगे इनको जैसे जैसे मेरे गुलदावरी के गंपले खाली होते जाएंगे वैसे-वैसे इन्हें मैं लगाती जाओंगे नेक्स्त दोस्तो मेरा बहुत ही फेवरेट प्लांट है यह इंपेशन्स का प्लांट दिखिये फ्रेंट यह बहुत ही फेवरेट है, उनकी फ्लावरिंग बहुत देर तक होती है, मतब यह अप्रिल तक खिलेंगे, फस्ट वीक तक, और यह मुझे बहुत पसंद है, बहुत सारे कलर्स और वराइटी में यह आते हैं, कुछ मैं इंपेशन्स की प्लांट ले आई हूँ फ्रेंट, यह मुझे पंदरा रुपे इच जो है, दिये, मिला है, इसके बाद फ्रेंट, यह कैलेंडूला के प्लांट है, यह तीन प्लांट मैं कैलेंडूला के भी ले आई हूँ, छोटे-छोटे से इसमें यलो और और ओरेंज कलर के फ्लावर आते हैं, बहुत प्यारा लगता है, दस इसके बाद फ्रेंट्स मैं बड़ी वाली डेहलिया के कुछ यह प्लांट्स नाई हूँ, आप देखने में फ्लावरिंग का कोई अंदाजा नहीं है कि किस कलर के फ्लावर खेलेंगे, लेकिन मैं इनको स्टेम के डिफ्रेंस से और लीफ के डिफ्रेंस से पर्चेस करके ला और दूसरी बाद लीफ देखें इसमें एक लीफ है और इसमें देखें तीन-तीन के उसमें डिवाइडेशन में लीफ है तो लीफ के डिफ्रेंस से और स्टेम के डिफ्रेंस से मैंने यह प्लांट्स लिया है कलर कोई भी अंदाजा नहीं है यह इस तरह के पॉली बैग में फ्रेंट्स लगे हुए अच्छा खासा पॉली बैग है तो मैं इनको अभी इसी पॉली बैक्स में लगे रहने दूंगी जैसे जैसे मेरे गुल्दावरी के गंबले खाली होते जाएंगे मैं इन्हें लगाती जाओंगी यह जो डेहलिया के प्लांट है उन्होंने मुझे 20 र लगाती जाओंगी फ्रेंट्स आप कुछे बताइए का कमेंट करके मैंने यह प्लांट प्रिजनेबल रेट पे लिए यह महंगे लिए अगर दोस्तों आपको मेरी परचेजिंग पसंद आई हो मेरी यह प्लांट पसंद आयो तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और श के लिएएव एफ